दोस्तों, आज हम इस वीडियो में पॉलिटिकल साइंस या फिर जीके की एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं, जो आप सबको पता होना ज़रूरी है दोस्तों। ये कि क्यों पाकिस्तान में अभी तक एक स्टेबल डेमोक्रेसी नहीं बना है। हम दोस्तों जानते हैं कि पाकिस्तान में एक स्टेबल डेमोक्रेसी है नहीं, लेकिन इसके पीछे क्या कारण है, क्या रीजंस है, आज हम इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, उसका बेल आइकन को प्रेस करके और क्वेश्चन को क्लिक कीजिए। Thank you so much दोस्तों। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स बिगिन। दोस्तों अगर हम बात करें कि क्यों पाकिस्तान में एक स्टेबल डेमोक्रेसी नहीं है, तो इसके पीछे तीन मुख्य कारण होते हैं। सबसे पहले दोस्तों अगर हम कारण की बात करें तो वो है डोमिनेंस ऑफ मिलिट्री पावर। दोस्तों हम सबको पता है कि पाकिस्तान में गवर्नमेंट से भी पावरफुल है वहाँ के आर्मी। तो वहाँ के जो मिलिट्री पावर है वो अभी से नहीं, वो बहुत ही पहले से, जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ था, मतलब पाकिस्तान का जब डिवाइड हुआ था, इंडिया डिवाइड होकर जब पाकिस्तान बना था, तब से पाक, पाकिस्तान में जो मिलिट्री पावर है वो बहुत ही डोमिनेंट था। अभी तक भी जो पाकिस्तान में मिलिट्री पावर बहुत ही डोमिनेंट है। तो जब भी मिलिट्री को ये लगता है कि गवर्नमेंट उनके हिसाब से काम नहीं कर रहा है, तो वो उनको ओवरथ्रो करके अपना पावर वो जमाती है। तो इसीलिए जो डेमोक्रेसी है वो स्टेबल नहीं है। इसके पीछे मुख्य कारण है डोमिनेंस ऑफ मिलिट्री पावर। दोस्तों अगर हम दूसरा कारण की बात करें तो वो है regular conflict between India and Pakistan. तो हमको पता है कि इंडिया और पाकिस्तान जब से डिवाइड हुआ है तब से छोटे मोटे कन्फ्लिक्ट लगे रहते हैं इंडिया पाकिस्तान के बीच। तो ये जो रेगुलर कन्फ्लिक्ट है इसके लिए मिलिट्री बहुत ही पावरफुल है, क्योंकि जब कन्फ्लिक्ट होता है तो मिलिट्री उनके पाकिस्तान के जो मिलिट्री है वो खुद फैसला लेते हैं और क्या करना है वो ठीक करते हैं। इसमें गवर्नमेंट का उतना ब्लंडर कोई रोल नहीं होता, इतना बड़ा कोई रोल नहीं होता, इसलिए मिलिट्री पावरफुल है। दोस्तों तीसरा अगर हम बात करें तो वही है कि आर्मी का जो कंटिन्यू इंटरफेरेंस होता है गवर्नमेंट में, कि वह के गवर्नमेंट क्या करेगा क्या नहीं करेगा, इसके पीछे एक आर्मी का बहुत बड़ा रोल होता है। इसीलिए जो डेमोक्रेसी है वो इनकम्प्लीट है। आर्मी का जो कंटिन्यू इंटरफेरेंस होता है डेमोक्रेसी में, गवर्नमेंट में, इसके लिए डेमोक्रेसी मतलब गवर्नमेंट खुलकर अपनी डिसीजन नहीं ले पाता, इसलिए जो डेमोक्रेसी है वो इनकम्प्लीट है। दोस्तों ये तीन मुख्य कारण है अभी अभी तक पाकिस्तान में स्टेबल डेमोक्रेसी ना होने का। तो थैंक यू सो मच दोस्तों, आज के लिए इतना ही। गुड बाय, अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए।